पिछले कुछ महीनों में जोन तीन में हो रही हत्या की वारदातों और खून खराबे की घटनाओं को गंभीरता से लेते हुए डीसीपी गजानन राजमाने ने विशेष अभियान शुरू किया है। ज्यादातर वारदातें शराब के नशे में हुई हैं, इसलिए राजमाने ने क्राइम कंट्रोल करने के लिए नया अभियान शुरू किया है। इस अभियान में पुलिस बिना लाइसेंस के शराब खरीदने वालों पर कार्रवाई कर रही है। डीसीपी गजानन राजमाने द्वारा पदभार संभालते ही जोन तीन के थानेदारों को भी पसीने छूट गए हैं। उन्होंने अपने जोन में सभी अवैध शराब अड्डे बंद करवाने के निर्देश थानेदारों को दिए हैं। अवैध शराब विक्रेताओं के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। सभी सावजी और भोजनालय के संचालकों को चेतावनी दी गई है कि यदि कोई ग्राहक शराब पीते मिला तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही पुलिस ने शराब पीने वालों पर भी लगाम कसने का निर्णय लिया है। बिना लाइसेंस के शराब खरीदने और पीने वालों के खिलाफ प्रतिबंधक कार्रवाई की जाएगी। इस मुहिम की शुरुआत हो चुकी है। जिसे भी दुकान से शराब की बोतल खरीदनी है, उसे राज्य उत्पादन शुल्क विभाग से लाइसेंस लेना होगा। बगैर लाइसेंस के शराब खरीद कर पीने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। पुलिस ने कुल सत्तावन लोगों के खिलाफ सीआरपीसी की धारा एक सौ इक्यावन के तहत प्रतिबंधक कार्रवाई की है। जोन तीन के एरिया में बड़ी संख्या में साउजी भोजनालय है। यहाँ ग्राहकों को भोजन के साथ शराब पीने की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाती है। लेकिन राजमाने द्वारा पदभार संभालते ही भोजनालय के संचालकों ने शराब पीना मना है के फलक लगा दिए गए हैं। अधिकांश भोजनालय के संचालकों ने शराब पीने पर पाबंदी लगा दी है।